हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको इंग ये 2003 की कोरियन रोमेंटिक मुवी एक्स्प्लिन करने वाला हूँ हम सब के पास बहुत ही कम टाइम होता है पर इस टाइम को सही तरीके से खुशी से जीना यही इंपोर्टन्ट है एक beautiful message ही मुवी देती है तो चलिए इस beautiful movie को explain करना start करते है मुवी start होती है और हमारे main character मीना हमें दिखती है मीना अपनी school का road cross करी होती है तबी signal चला जाता है वहाँ पर एक आदमी उसे help करता है मीना अभी अभी school में आई है तो इस आदमी के बारे में उसे पता नहीं है मीना रात में जब घर आती है तो वो बैले देख रही होती है इसे बैले से लेकर बहुत ही fascination होती है मीना किस करने के बाद स्कूल में आ जाती है पूछने लग जाती है उपने प्यार के हमें स्टोरी सुनाओ टीचर कुछ बोलने रहे होती तो लटक्या गहती है कि उस सिगनल वाले की स्टोरी हमें सुनाओ यह स्टोरी मीना को अभी पता नहीं चलती थोड़ी दिर में मीना के टीचर उसे पास बुराते है वो कहते है कि सेमिस्टर के मीड में तुम आ चुकी थी अगर तुमें कुछ सवाल हो तो तुम मुझसे पूछ सकती हो मीना को कुछ भी सवाल नहीं होता और जा रहे होती है तभी उसे उस आदमी की याद आ जाती है वो कहती है कि वो सिगनल वाला आदमी कौन है वो यहाँ क्या करता है यह टीजर कहते है कि वो आदमी जब स्कूल में था तब उसे एक लड़गी से प्यार हो गया था वो एक दिन सिगनल क्रॉस कर रहे थी और उसका ऐसिडन्ट हो गया वो उसे इतना प्यार करता था कि हर दिन वो signal पर खड़ा रहता है और किसी का भी accident ना हो इसलिए वो हमेशा ध्यान रखता है रात में मिना की मदर मिना की नर्स से बात करे हैं यह हमें दिखता है मिना बच्पन से होस्पिटल में थी एक बीमारी है जिससे वो हमेशा बीमार पढ़ती रहती है यह कभी भी मर सकती है इसकी condition जिस बच्चों को होती है वो बहुत ही जल्दी मर जाते है इसलिए हमने देखा था कि मिना को बहुत सारे medication लेने पढ़ते है यह नर्स मिना की मदर को कह रहे होती है अगर तुम मिना की खैल रखना है तो तुम उसे होस्पिटल में रखो मिना की मदर कह दिए कि वो इतने साल तक जी है एक मिराकली है अगर वो थोड़ी दिन भी जिन्दा रहे पर होस्पिटल में उसे बहुत ही पेन होता है मैं उसे दर्द नहीं देना चाहती मिना स्कुल से वापस आने के बाद रात में अपने हेड़फोन्स पर खिड़के में गाने सुन रहे होती है हमें दिखता है कि एक लड़का जिसका नाम होता है यंग ये नीचे कच्रा फिकने के लिए आता है ये खिड़के में मिना को देखता है मिना को देखकर उसे हाथ देने लग जाता है मिना का ध्यान नहीं होता पर उसका ध्यान खीजी लेता है मिना सिगरेट पी रहे होती है ये उससे सिगरेट मांगता है यह कहता है कि अभी अभी मैं नीचे रहने के लिए आया हूँ तुमसे मिलकर मुझे बहुत अच्छा लगा मीना उसे कुछी बोलने रहे होती है तो कहता है कि तुम बहुत ही रूड हो मीना सिगरेट फेक थी है तो उसे वो लाइटर भी मांग लेता है मिना अपना लाइटर फिर से वापस लेना चाहती है पर कहता है कि अगली बार हम मिलेंगे तब मैं तुम्हें ये लाइटर दूँगा नेक्स दिन मिना और उसकी मदर रस्ते से जा रहे होते है तब यंग उनसे मिल चाता है मिना के मदर को अपने आपको इंटर्डूस कराता है मिना को कहता है कि जल से जल मैं तुम्हें वो लोटा दूँगा मदर मिना को चीडाने लग जाती है वो कहती है कि ये तो तुम्हारी टाइप का है मिना कहती है अगर तुम्हें इतना पसंद है तो तुम ही इसे रख लो इन दोनों की रिलेशनशेप बहुत ही प्यूटिफुल होती है एक दूसरे की अच्छे हैं फ्रेंड्स होती है मिना अपनी मदर को मदर भी नहीं बुलाती डारेटली उसकी नाम से कभी कभी पुकारती है आज मदर मिना को एक सेलफोन गिफ्ट करती है मिना जब बुक स्टोर से घर वापस आ रहे होती है तो यंग उससे फिर से मिलता है मिना कहती है कि मुझे तुम क्यू सता रहे हो यंग कहता है कि तुम्हें सता नहीं रहा मैं तुम्हारा सिर्फ पीछा कर रहा हूँ यंग कहता है कि मुझे तुम अच्छी लगती हो इसलिए मैं तुम्हें सताता हूँ इसके पीछे एक psychological भी एक reason है हमारा दिमाग हमेशा हमारी problem solve करता रहता है मैं अगर थोड़ा सा तुम्हें तंग करूँगा तो तुम हमेशा मेरे बारे में सोचती रहोगी मिना ने भी ये टिवी पर देखा हुआ होता है मिना फिर उससे पुछती है मेरा लाइटर कहा है वो तुम मुझे दो यंग कहता है कि अभी तो मेरे पास हो नहीं है पर उसके पास एक बैग होती है जिसे हो कैंडी निकाल कर मिना को देता है मिना ले नहीं रही होती तो ये कहता है मिना फिर वहाँ से भाग जाती है मिना ने स्कूल में अपना फोन कुम कर दिया था उसकी मदर उसे वो देने के लिए आती है मिना अपने मदर से बात करे हुथी है तभी उसे यंग का कॉल आ जाता है यह पहली बार उसे काट देती है यंग फिर से कॉल करते है और कहते है प्लीज काटो मत अगर तुम बात नहीं कर सकती हो तो मत करना यह उसे रात में खिड़की पर बुलाता है फोन बंद हो जाने के बात मिना अपने मदर के पास बेटती है यह कहती है कि क्या तुम फादर को याद करती हो मिना की मदर कहती है कि हाँ कभी-कभी मैं उन्हें याद करती हूँ पर मैं उन्हें आप भूल चुकी हूँ, मदर मीना से बोचती है, किस तरह का प्यार तुमें चाहिए, मीना कहती है, कि मुझे इस ट्राइफिक लाइट वाले जैसा चाहिए, अगर आपका प्यार कंप्लेट भी नहीं हो सका, पर फिर भी दुनिया को ठुकरा कर, सिधियों तक चलने वारा प्यार मुझे चाहिए, ट्राइफिक वाला आपमी अपने प्रेमी का से जिंदगी भर प्यार के रहा है, इसी तरीक का प्यार इसे चाहिए, रात में मदर ली सुके फादर की सब इमेजे स्वेगरे देखती है, ये बोल रहे होती है, कि मैं हमेशा तुमें को खिड़की में बुला होता है, पर उसे इग्नोर कर रहे होती है, बहुत रात हो जाती है, तो खिड़की में आ जाती है, पर उसे यांग कहीं भी नहीं दिखता, निक्स दिन जब वो स्कूल से वापस आती है, तो यांग ने उसके लिए गिफ्ट भेजा होता है, जब वो से चोटे से पत्थर उसके खिड़की पर डाल रहा होता है गाड जब इसे स्पोट कर लेता है तो कहता है कि बड़े-बड़े उंदीर वहाँ थे यहां से हो असकर भाग जाता है मीना एक्च्वल में आई थी इसी वज़े से वो घर पर नहीं थी मीना हमेशा ग्लोस पहेन कर इसके हाथ में सिर्फ जारी उंगलिया होती है इसी वज़े से इसके कोई फ्रेंड नहीं थे यह मॉल में एक प्रेग्नन लेडी को देखती है अपनी मदर से फिर यह पूछती है तुम्हें सोनोग्राफियों में दिखा होगा कि मेरे इसे हाथ है इससे कम एनमेली होने पर कुम्हारे जो फाजर है इसके चोटेन लुटाने के इंग के पास जाती है और यह फोटोग्राफर होता आ थो यह बहूत सारी फोटोसुरीए हुए होती है यह इससे शब्स לह रहा होता है तो मीना कहती है कि क्या ये मेरे लिए गिफ नहीं था यंग कहता है कि अकेले नहीं रह सकते इसके प्रेमी के साथ इसे रहना पड़ेगा ये फिर मेना को और एक टेटर लाता है और उसे दे देता है मेना उसे फिर से अपना लाइटर मांगती है यंग साव जागा ढूरने लग जाता ह पर कहीं भी उसे lighter नहीं मिलता एक temporary lighter वो उसे दे देता है वो मिना से कहता है कल मैंने जब तुम्हें phone लगाया था तब तुम्हारा number मैंने memorize कर लिया था मुझे फिर से तुम्हारा number दो यह number जब वो ले रहा होता है तो यह floor पर लिखता है इसे लगता है कि erase हो जाएगा मिना जब check करती है तो यह erase नहीं हो रहा होता मिना अपने neighbor को बुलाती है और सब इस गाम में लग जाती है फिर भी यह number erase नहीं होता मिना की made पहचान जाती है कि यह number मिना का है यह कहती है कि यह तो photographer है इसे तुम बहुत सारी images ले सकती हो इसके बाद हम देखते है कि बैलकनी में मिना और यंग खड़े होते है मिना यंग के camera से photos ले रही होती है यंग उसे सही तरीके से photo कैसे लेने है यह सिखाता है यहां यंग कहता है कि पहली बार मैंने तुमें जब देखा तब से मुझे तुम पर crush हो गया था मिना थोड़ी सी uncomfortable हो जाती है और घर जली जाती है रात में जब यंग नीचे से जा रहा होता है तो मिना उसे चुप के से देखती है मिना और उसकी मदर जब movies में जाते है तो उसकी मदर उसे खुब चिड़ाती है इसे पता है कि मिना का यंग के साथ कुछ चल रहा है मिना जब घर से जा रहे होती है तो यंग उपर से एक चाता फेकता है वो कहता है कि आज बारिश आने वाली है मिना आज उसके नर्स से मिलती है मिना की जो नर्स होती है ये भी उसके अच्छी फ्रेंड होती है मिना उसे बुछती है कि क्या तुमारा कभी बॉइफ्रेंड था नर्स कहती है कि बहुत सारे लड़की मेरे लाइफ में आये थे पुर मुझे पता नहीं कि यह मारे boyfriend थे या नहीं थे यह nurse पर excited हो जाती है मिना से बुच्छती है क्या तुम्हारा boyfriend है मिना कहती है कि मुझे पता नहीं है nurse पर उसे सला देती है कि feelings होती है तुम्हें तुम्हारे instinct पर ध्यान देना चाहिए और इसी को follow करना चाहिए तुम्हें डरा हुआ महसूस हो सकता है पर यह जो feeling से यही important होती है मिना फिर यंग को call लगाती है और कहती है कि क्या snacks खाने है इसे लगता है कि sex के लिए बुच रही है यंग फिर सिरेज हो जाता है यह कहता है हमें पहले एक दूसरे को जान लेना चाहिए और हम एक दूसरे के साथ अच्छा सा time कुज़रे फिर हम यह कर सकते है यंग को ऐसा रगा इस पर मिना बहुत हसने लग जाती है इस दिन यह दोनों एक दूसरे के साथ time spent करते है यह जब बस में चाहिए तो यंग की आईस क्रीम एक लेडी पर गिर जाती है मिना अपने गलव से यह पोच्छती है यंग फिर कहता है कि यह तो खराब हो चुके अपने शर्ट से उसके हाथ पोचने लग जाता है इसके हाथ abnormal है तो सब लोग उसे देखने लग जाते है यंग मिना का हाथ लेता है और कहता है कि रेजर भी में सब लोग को हम अब माल डालने वाले है मिना embarrassed होती है पर इससे वो हसने लग जाती है इसकी मदर जिस तरह से इसे अच्छे से treat करती है उसी तरह से यंग भी उसे treat करता है रात में नीचे की खिड़की से यंग उससे बात करता है इन दोनों में अच्छी सी friendship डेवलोप होने लग गई है वाच्मन ये सब देईता है जिस तरह से हर वाच्मन होता है उसी तरह से मिना की मदर को वो सब कुछ बता देता है मिना की मदर इस सब को ignore कर देती है रात में मिना यंग को पाक में लेकर आती है उसने उसके साथ turtles भी लाय हुए होते है यंग से कहती है कभी-कभी इने fresh air मिलनी चाहिए यंग को एक सवाल आता है वो मिना से कहता है कि तुम अपनी मदर को डारिक ले उसके नाम से क्यों पुकारती हो मिना कहती है मेरा इस तरके से हाथ था तो इसे वज़े से कभी भी मेरे फ्रेंड्स नहीं बने थे और अगर बनते भी थे तो थोड़े टाइम में वो मर जाते थे मेरा कोई भी फ्रेंड नहीं था एक दिन मेरी मदर कोश्यूम में आई और मेरा फ्रेंड होने का प्रिटेंड उसने किया इसके बाद से हम अच्छे से फ्रेंड बन गए यंग कहता है कि तुम और तुमारी मदर की रिलेशन्शिप बहुत ही ब्यूटिफुल है निक्स दिन मिना के स्कूल में सब लड़किया अपनी होरोस्कोप देख रही होती है इसमें मिना देखती है कि लव साइन जो है यह इसके लिए अच्छा है जब वो यंग से मिलने के लिए आती है तो लव साइन बना हुआ टीशट ही पहन कर आती है मिना यंग के गर पर बहुत सारे हवाई की इमेज़ेस देखती है यह उसे इसके बारे में पुछती है तो यंग वहाँ बहुत बार जाकर आया हो ओता है यहाँ के एनिमल्स, यहाँ की बीचेस इन सब के वो फोटोस लेता है मिना यहाँ पानी में का एक टर्टल भी देखती है यह यंग से बुछती है कि क्या हमारे पास जो टर्टल है यह भी बड़े होने के बाद इतने ही बड़े बनेंगे यंग कहता है कि तुम तो बहुत ही सिली हो इनकी परजादी ही अलग है यह कभी भी इतने बड़े नहीं बनेंगे मिना कहती ही कि तुम तो स्मार्ट हो इसी वज़े से तुम बचसुरत हो इसका भी वो यहाँ मजाग ले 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 थी है मिना को हमेशा से बेले देखना था उसे फैसिनेशन थी तो बेले के स्टूडियो में है उसे लेकर आता है यहाँ पर यहंग बहुत सारे फोडर्ज लेता है और मिना को तैयर होने के लिए कहता है मिना को भी बेले प्रैक्टिस हो आज करवाने माला होता है मिना की बहुत सारे ब्यूटिफुल फोडर्ज लेता है मिना ये प्रैक्टिस कर रहे होती है तभी उसे चक्कर आ जाती है इसी कंडिशन की वज़े से ये कभी भी बिमार पढ़ सकती है मिना की मदर और नर्स वहा होती है मिना जब आग खोलती है तो कहती है कि ब्लीज तुम अपने काम पर जली जाओ मैं अपने आपका खैल रख सकती हो मिना खोसकी वज़े से किसी की भी लाइफ डिस्टरब हो ये अच्छा नहीं लगता नर्स मदर से कहती है कि तुम्हें अब मिना को हस्पिटल में एडमिट करोना चाहिए मदर कहती है कि मैं यही करना चाहती थी पर एक दिन मिना ने अपनी नर्स काड ली थी उसे नॉर्माल ही लाइफ चीनी है मिना की मदर अब रोने लग जाती है कहती है कि वो ज़्यादा से जादा जी है यही मैं चाहती हूँ यंग मिना को एक गिफ्ट लेता है यह बैले के शूज होते है मीना जब यंग से फिर से मिलने के लिए जाती है तो इस बार यंग की पूरी वाल मीना के पिक्चर से ही भरे हुई होती है मीना जब पाग में थी, बैले में थी जब भी उसके साथ हो था सब बहुत थी beautiful पिक्चर उसने उसकी ली थी मिना जब उन्हें मदर के साथ होती है तो उसकी मदर कहती है कि नेक्स मंद हम यूरोप जा सकते है उसकी मदर ने बहुत सारे पैसे अब सेव कर लिये है और बैले देखने के लिए यूरोप जा सकते है मिना कहती है कि अब मुझे बैले नहीं देखना इसे अब हवाई जाना होता है ये भी उसे यंग के साथ जाना होता है इसके लिए अपने मदर को वो कन्विंस कर लेती है नेक्स दिन यंग और मिना अपने नेल्स पर एक दूसरे की इमेज बनाते है ये पाक में आते हैं और खुब मज़े करते है यंग मज़ा करता है और कहता है यह जब भी मैं टॉरेट जाओंगा तो हमेशा मुझे अनकमफरडबल लगेगा मिना की इमेज उसके नेल से और बनी हुई है तो उसे लगेगा कि हमेशा उसे देख रही है मिना उसे पाने में गिरा देती है बहुती ब्यूटिफिल मुमेंट एक दूसरे के साथ गुजार रहे होते है रात में मिना अपने मदर को जब सुलाती है तो उसके मदर के रूम में उसके फादर की जो सब चीजे है यह देखने लग जाती है मदर की डायरी में जो सब लिखा हुआ होता है वो सब वो पढ़ती है उसे अब महसूस होता है कि उसकी मदर भी बहुत ही अकेली ही है वो हमेशा उसके फातर को याद करती रहती है अब मीना बहुत ही सैड हो जाती है वो रात में भी बहुत रोती है अगले दिन में यंग से नहीं मिलती यंग फिर उसके स्कूल में बोच जाता है आज बारिश हो रही होती है तो यंग ने उसके लिए छाता लाया होता है यह दोनों जब रस्ते से जा रहे होते हैं तो यह फिर से सिगनल वाले को देखते हैं मिना कहती है कि आदमे बहुत ही घटिया है किसी से पैर करना और इसके पैर में हमेशा से रहना इसके कितना दर्द महसूस होता होगा इस सिगनल वाला आदमे भी बारिश में रो रहा होता है यंग कहता है कि मुझे तो बहुत ही फॉर्चुनेटे लगा किसी के प्यार में पूरे लाइफ तुम गुजार दो इससे अच्छा क्या हो सकता है मिना अपने मदर के साथ लंच कर रही होती है अपनी मदर को कहती है कि तुम भी अकेली हो चुकी हो या अपनी मदर को कहती है कि जब मेरी शादी हो जाएगी तो मैं तुम्हारे साथ नहीं रह सकूंगी इसलिए तुम भी अपशादी कर लो मिना की मदर इसे मजाग में लेती है मिना सिरियसली अपनी मदर को कह रही होती है कि उसे किसी को ढोड़ना चाहिए मिना को लगता है कि जल से जल वो गुजर जाएगी इसके बाद अपनी मदर का खैल रखने के लिए कोई चाहिए क्योंकि वो अकेला महसूस ना करे मिना यंग को बहुती सुबे सुबे ही बाहर लेकर आती है उसने उसके साथ टर्टल्स भी लाय होई होती है आज वो बहुती खुश होती है इस बल में वो बहुती खुश है तो इसे वो कैप्चर गरना चाहती है यंग कैमेरे में टाइमर लगाता है और इन टर्टल्स के साथ ये दोनों फोटोज लेते है अब हमें बहुत सारी इमेजेस दिखाए जाती है जिसमें ये दोनों खुश है अच्छे से बल ये गुजार रहे है मेना यंग के साथ एक्वारियम आयू हुई होती है वहाँ पर वो टर्टल देखना चाती है पर उसे कहीं भी नहीं देखती है उसे लग रहा है कि वो हवाई जानी पाएगी यही उससे चक्कर आ जाती है इसकी कंडिशना बहुत खराब हो चुकी है यंग को बहुत ही दूख होता है डिस्टर्ब हो जाता है रस्ते से जब चल रहा होता है तो एक हवाई का पोस्टर देखता है उस पोस्टर को फाड़ने लग जाता है मिना का सबना था कि वो हवाई जा सके पर वो जा नहीं सके की तो इसे बहुत ही दर्दब हो रहा है यही रोने लग जाता है नेकसिन में में दिखता है यंग मिना की मदर से मिलता है मदर ने यंग को पैसे दिये थे मिना से मिलने के लिए उसे अपनी गल्फेंड बनाने के लिए यंग को अब सचमुच मिना से प्यार हो गया है वो कहता है कि अगर मैंने ये सब पैसे लिए तो ऐसा होगा कि पैसो के लिए मैं उससे मिला था मिना की मदर उसका प्यार देखकर कहती है मैं बहुत ही सौरी हूँ मुझे नहीं करना चाहिए था नेक सिर्म में हमें दिखता है कि मिना क्या होस्पिटल में यंग आया हुआ है मिना हवाई जा नहीं सकती है तो हवाई का सब डिस्क्रिप्शन उसे देता है किस तरह का वेदर वहा है किस तरह के सिनरी वहा है मिना अनकॉंशेस होती है फिर भी इसके आख में आसो आ जाते है यंग उसे कहता है कि हवाई में बहुत ली क्लियर पानी है ये पानी एक तरह का गूडल लग होता है मिना अपने सपने में ही वो यंग के साथ उस पानी में है उसके आसपास टर्टल घुम रहे है यह जो टर्टल है इसके प्यार की निशानी है जो भी उसे चाहिए था यह सपने में जी लेती है हवाई में बीच पर संसेट देखते है और एक दुसरे को किस करते है यह सब स्वीट मेमरीज वो सपने में जी लेती है यंग मिना के लिए एक अच्छा सा ब्रेसलेट लाता है और उसे पहना देता है उसका हाथ मिना के हाथों में लेता है और एक फोटो निकालता है अब हम देखते हैं कि थोड़ा समय गुजर चुका है मिना अब इस दुनिया में नहीं रही इसका जब एक्जिबिशन जलता है तो मिना के साथ हाथों में जब उसका हाथ था तो जो उसने फोटो लिया था ये फोटो उसने वहाँ लगा हुआ होता है मिना की मदर यंग से मिलने के लिए आती है उसे ये सब करवानी के लिए वो सौरी के थी है मिना ने मनने से पहले यंग के लिए गिफ्ट बनवाय था यह मिना की मदर अब यंग को देने के लिए आई हुई है मिना की मदर घर पर आती है उसकी डायरी जब देखती है तो मिना ने उसकी डायरी में कुछ लिखा हुआ होता है मिना को पता था कि यंग को मिना के मदर नहीं पैसे दिये है इसमें लिखा होता है तुमने जो किया वो तुमारे लिए hard हो सकता है पर इसके लिए मैं बहुत ही thankful हूँ मेरे पास जितने भी दिन अब बचे हुए है इसमें बहुत ही happy हूँ मरने से पहले खुश रहे कर यही gift में तुमें देना चाती हूँ यंग मिना का gift खोलता है मिना की drawing book इसमें होती है यह दोनों खिरके से बात करते थे इन दोनों का प्यार signal वाले की तरह ही है इसलिए signal वाले की image भी आ होती है इन दोनों का love अब अमर हो चुका है यंग यह सब देखकर रोने लग जाता है और कभी भी वो उससे नहीं भूलेग यह movie हम से कहकर जाती है कि हमारे पास भरे टाइम कम हो पर फिर भी हम एक दुसरे से प्यार कर सकते है और जो moment हमारे साथ है वो एक पुरी lifetime की तरह जी सकते है यह जो हमारा time है इसमें हम खुश रह सकते है हम सब के पास एक limited ही time होता है तो क्यों ना इसे सही से जिया जाए ए एक beautiful message के साथ ही movie end हो जाती है अगर आप कोई वीडियो अच्छा लागा होगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी ऐसी movies लेकर आता रहूंगा तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइक पर दीजी और बेल नोटिविशन आइकन दबाना में मत हम फिर से मिलेंगे और एक नहीं movie के साथ तब तक के लिए thank you और आप अपने आपका ख्याल रखिए